In association with Kutumb app.
अनेक ग्रुपों से पाइए छुटकारा, आपके संगठन का अपना ऐप कुटुंब ऐप।
नमस्ते, मैं हूं प्रतीक्षा और आप देख रहे हैं the Lallantop show. देश में आज से 60 साल से ऊपर की आबादी को booster dose लगना शुरू हो गया, यानी कोरोना के खिलाफ युद्ध में हमने एक और मोर्चा खोल दिया है। लेकिन बावजूद इसके संक्रमण हम पर हावी होता दिख रहा है। संक्रमण की रफ्तार बढ़ती जा रही है। वैक्सीन के दोनों डोज लगा चुके लोग कोरोना से नहीं बच रहे हैं, तो अब सरकार के पास क्या उपाय बचा है? क्या हमने booster dose शुरू करने में देर कर दी? किस तरह से booster dose लगाई जा रही है? इन तमाम सवालों पर आज शो में हम विस्तार से बात करेंगे, लेकिन पहले दिन का वीडियो।
Welcome अस्सलाम वालेकुम गाइस। आप देख सकते हैं इधर की ये कितनी गंदी है रोड, उधर से भी पीछे से। आप आगे को आपको दिखाते हैं, आपको पीछे से भी हम दिखाएंगे जल्दी जल्दी। इधर देखिए मिट्टी हो है, इधर इधर बड़ी मिट्टी है। हम चढ़ रहे हैं हम इधर। मम्मी मामा चलो चलो।
देखने के लिए इस वीडियो में 4-5 साल की बच्ची की क्यूटनेस है। प्यारी सी आवाज के साथ वो टीवी की रिपोर्टिंग कर रही है। वीडियो कश्मीर का है, सोशल मीडिया पर काफी वायरल है। हमने काफी कोशिश की ये पता लगाने में कि बच्ची कौन है और कश्मीर में किस इलाके की है, ये जानकारी हमें नहीं मिल पाई है। रिपोर्टर के रोल में बच्ची का वीडियो सोशल मीडिया पर खूब शेयर हो रहा है। अगर आप बच्ची की क्यूटनेस से आगे जाकर देखें तो इस वीडियो में बच्ची की परेशानी, उसके घर वालों की परेशानी दिखती है। हम अनुमान लगा सकते हैं कि ये वीडियो क्यों बनाया गया होगा, ताकि इस इलाके की टूटी सड़कों का हाल उन तक पहुंच सके जिनके जिम्मे है बेहतर सड़कें देना। उम्मीद है बच्ची की मेहनत प्रशासन तक पहुंचेगी। पर सवाल ये भी है कि कब तक और कितने बार बच्चों को ऐसे वीडियो बनाकर अपने लिए सड़कों की मांग करनी पड़ेगी। दिसंबर 2020 में Lallantop की टीम सुरेश और अमितेश कश्मीर में ग्राउंड रिपोर्टिंग के लिए गए थे। तब वहां कई इलाकों में लोगों की ये शिकायतें थीं कि सड़कें सर्दियों में इतनी खराब हो जाती हैं कि उन रास्तों से गुजरना भी मुश्किल हो जाता है। बांडीपोरा के कन्यारी इलाके से रिपोर्ट का ये हिस्सा देखिए।
ये नज़ारा है क्योंकि ये गांव का रास्ता जाता है। ये कीचड़ वाला आप देख सकते हैं, इस तरह का टूटी हुई सड़क, कीचड़ है। हालांकि वुलर लेक का इलाका है तो वैसे भर जाता है, पानी भर जाता है जब यहाँ बारिश वारिश होती है, ज़्यादा होती है। सर्दियों में इस मौसम में थोड़ा सा यहाँ सूख जाता है और इतनी कीचड़ होता है। लेकिन करीब कितने महीने तक ये सड़क काम में लेते हैं आप?
जी सर,
ये सड़क, ये रास्ता जो है, पानी कितने महीने होता है यहाँ?
कम से कम छः सा, सात महीने, छः सात।
छः सात महीने पानी होता है।
हाँ सर।
मार्च से लेकर स्टार्ट, मार्च से स्टार्ट हो, होता है और सितंबर में एंड होता है सर।
ये पूरी रिपोर्ट और कश्मीर की और भी रिपोर्ट्स आपको Lallantop के यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगी। हम चलते हैं आज की सुर्खियों पर।
पहली सुर्खी में बात प्रधानमंत्री की सुरक्षा में हुई चूक के मामले की। पाँच जनवरी वाला मामला, जब प्रधानमंत्री पंजाब में एक रैली को संबोधित करने गए थे और हुसैनी वाला इलाके में एक फ्लाईओवर के पास उनका काफिला प्रदर्शनकारियों की वजह से रोकना पड़ा था। इस मामले की जांच के लिए आज सुप्रीम कोर्ट ने रिटायर्ड जस्टिस की अध्यक्षता में तीन सदस्यों की कमेटी बनाई है। हालांकि कमेटी में कौन-कौन होंगे वो नाम ये खबर लिखे जाने तक, ये शो बनने तक बाहर नहीं आए थे। सुप्रीम कोर्ट में यह मामला 6 जनवरी को पहुंचा था, जब लॉयर्स वॉइस नाम के एनजीओ ने याचिका दायर कर दोषी अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई की मांग की थी। इस याचिका पर आज chief justice N V Ramana, justice Suryakant और जस्टिस हिमा कोहली की बेंच ने सुनवाई की। सुनवाई में पंजाब सरकार के वकील थे एडवोकेट जनरल डीएस पटवालिया ने। कोर्ट में पंजाब सरकार ने कहा कि मामला गंभीर है, लेकिन हमारा पक्ष सुने बिना हमारी कमी मत निकालिए। अगर हमारे अधिकारी गलत हैं तो उन्हें फांसी पर लटका दीजिए, लेकिन एक निष्पक्ष जांच के बाद। पंजाब सरकार ने कहा कि जब सुप्रीम कोर्ट पहले ही कह चुका है कि केंद्र और राज्य इस मामले में अपनी जांच रोक दें, तो केंद्र सरकार की कमेटी ने पंजाब के अधिकारियों को सात नोटिस क्यों भेजे। इन दलीलों के साथ पंजाब सरकार ने कहा कि हमें केंद्र की जांच पर भरोसा नहीं है, हम निष्पक्ष जांच कमेटी चाहते हैं। पंजाब सरकार के आरोपों पर कोर्ट ने केंद्र से पूछा कि क्या आपने हमारे आदेश के बाद भी नोटिस भेजे। इसके जवाब में सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने कहा कि नोटिस कोर्ट के आदेश से पहले ही भेज दिए गए थे। तुषार मेहता ने कहा कि पंजाब की सरकार पुलिस अधिकारियों को बचा रही है, ये बहुत गंभीर मामला है और केंद्र की कमेटी को ये देखना है कि चूक कहां से हुई। तो इस तरह से दोनों तरफ की दलीलें सुनकर जजों की बेंच ने कोर्ट मॉनिटर्ड जांच का ऐलान कर दिया है। प्रधानमंत्री की सुरक्षा का मामला है, निष्पक्षता से ही जांच होनी चाहिए और जिसकी भी गलती है वो चाहे केंद्र के अधिकारी हों या राज्य के, उन पर कड़ी कार्रवाई होनी ही चाहिए। दूसरी सुर्खी भी सुप्रीम कोर्ट से है। हरिद्वार में हुई धर्म संसद को लेकर याचिका पर सुनवाई के लिए सुप्रीम कोर्ट तैयार हो गया है। याचिका में आरोप है कि नफरती भाषण देने वालों के खिलाफ एफआईआर दर्ज होने के बाद भी कोई कार्रवाई नहीं हुई है। याचिकाकर्ता की तरफ से वकील और कांग्रेस नेता कपिल सिब्बल ने कहा है कि सत्यमेव जयते से देश शस्त्रमेव जयते की तरफ जा रहा है। शस्त्र मतलब हथियार, आप जानते ही होंगे। कोर्ट ने सिब्बल से पूछा कि क्या कोई कार्रवाई नहीं हुई है। सिब्बल ने बताया कि सिर्फ दो एफआईआर हुई हैं, लेकिन कोई गिरफ्तार नहीं किया गया है। इसके बाद court chief justice N V Ramana ने कहा कि हम इस याचिका पर सुनवाई करेंगे। हालांकि सुनवाई की तारीख अभी नहीं दी गई है। 17 से 19 दिसंबर के बीच हरिद्वार में धर्म संसद हुई थी, जिसमें कई लोगों ने मुस्लिमों को मारने और हिंदू राष्ट्र बनाने समेत भड़काऊ भाषण दिए थे। सब कुछ वीडियो के रूप में उपलब्ध है। तीसरी सुर्खी चुनावी राज्य यूपी से। यूपी में कांग्रेस और प्रियंका गांधी की कोशिशों को आज झटका लगा है। पश्चिमी यूपी के सहारनपुर में कांग्रेस के बड़े मुस्लिम नेता इमरान मसूद ने पार्टी छोड़कर समाजवादी पार्टी में जाने का ऐलान कर दिया है। क्या कहा उन्होंने आज मीडिया से, सुनिए।
साथियों से मशवरा किया है और मेरे साथियों ने इस बात के लिए ये मुझे इजाजत दे दी है कि हम लोग जाकर के अखिलेश जी से मिलकर के समाजवादी पार्टी में शामिल हैं।
इमरान मसूद अभी कांग्रेस के राष्ट्रीय सचिव हैं। कुछ सालों पहले प्रधानमंत्री पर एक आपत्तिजनक टिप्पणी को लेकर वो सुर्खियों में आए थे। साल 2007 में इमरान मसूद ने निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में पहली बार सहारनपुर की मुजफ्फराबाद सीट को, जो अब बेहद सी, बेहट सीट हो गई है, वहां से विधानसभा चुनाव जीता था। हालांकि उसके बाद वो नहीं जीत पाए। साल 2012 और फिर 2017 का विधानसभा चुनाव इमरान ने सहारनपुर की नकुड़ विधानसभा सीट से लड़ा था, जिसमें उन्हें हार का सामना करना पड़ा। चुनाव में हार के बाद भी मुस्लिमों में इमरान मसूद की अच्छी पकड़ मानी जाती है। तो माना जा रहा है कि मसूद के समाजवादी पार्टी में जाने से पश्चिम यूपी में सपा की किलेबंदी मजबूत होगी। ये थी दिन की सुर्खियां। अब चलते हैं बड़ी खबर पर। वो कानों को चीरती सायरन की आवाजें फिर से सुनाई देने लगी हैं। वो तेज रफ्तार एम्बुलेंस फिर दिखाई देने लगी है। सांसों पर फिर से पहरा चढ़ने लगा है। धड़कनों का जोर फिर से बढ़ने लगा है, क्योंकि वायरस न सिर्फ वापस आ गया है बल्कि तीसरी लहर के तौर पर अब हवाओं में घुल चुका है। तो अब चीजों को हल्के में लेने का वक्त नहीं रह गया। सरकार भी अब अपनी तरफ से हल्के में नहीं ले रही है। आपको याद हो तो बीते दिनों राष्ट्र के नाम संबोधन में पीएम ने कुछ ऐलान किया था।
प्रिकॉशन की दृष्टि से सरकार ने निर्णय लिया है कि हेल्थ केयर और frontline workers को वैक्सीन की Precaution Dose भी प्रारंभ की जाए।
तो आज वो दिन आ गया जब प्रधानमंत्री का ऐलान जमीन पर काम करने लगा है। आज से precautionary dose यानी कोरोना की booster dose लगने लगी है। 60 साल से ऊपर के बुजुर्ग, गंभीर बीमारी वाले लोग और frontline वर्कर को दो डोज के बाद अब booster dose लगाए जाने की शुरुआत हो चुकी है। ये सारे जतन इसलिए किए जा रहे हैं ताकि तीसरी लहर से नुकसान से बचा जा सके। और ये बात तो अब तक आपको पता लग ही गई होगी कि ओमिक्रॉन वायरस जंगल में आग की तरह फैल रहा है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की रिपोर्ट आज पॉजिटिव आई है। दिल्ली के सीएम केजरीवाल भी संक्रमण की चपेट में आ गए थे। कई और नेताओं को भी इस लहर में लपेटे में लिया है, जिसमें नया नाम जुड़ा है बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का। इनके दोनों डिप्टी सीएम पहले से ही कोविड पॉजिटिव थे और इस तरह शीर्ष सरकार का कोविड की चपेट में है। पिछली बार की तरह इस बार फिर से आसपास के लोगों के पॉजिटिव होने की खबरें आने लगी हैं। कुछ लोगों को अस्पताल में जाना पड़ रहा है और कई दिनों की शांति के बाद अब तो मौत की, जी मौत की भी खबरें आने लगी हैं। ऐसे में डरना भले नहीं मगर सावधान तो हो ही जाना है ताकि वो स्थिति ना आए जो अप्रैल मई के महीने में थी। भूले तो नहीं है वो सब कुछ।
बॉडी के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, लोगों की फीलिंग्स के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं।
भाई हमारे बहुत तबीयत ख़राब है। दे ही नहीं रहे चार बार नाम लिख लिख के जा रहे हैं, कुछ दे ही नहीं रहे ऑक्सीजन पे हमारे भाई चल रहा है। हम लोग पाँच पाँच सिलेंडर खरीद के लाए।
मैं यहीं पे एंबुलेंस लेके आदमी को लेके पड़ी रही ऐसे ही।
क्योंकि ये वो आवाज़ें जिन्हें भूलना नहीं है, ये वो दर्द हैं जिन्हें जहन में रखकर चेत जाना चाहिए। मास्क फिर से मुंह पर चढ़ जाना चाहिए आपकी ठुड्डियों से। और हाँ, हमें पता है कि बीते दिनों हम लोग लोगों ने मास्क लगाना कम कर दिया था। मुझे मत देखिए, मैं सिर्फ बुलेटिन के वक्त, शूट के वक्त जो भी होते उसमें मास्क उतारती हूँ, वो भी तब जब यहाँ आसपास लोग नहीं होते। बाकी इन आंकड़ों को देखने के बाद कोई मूर्ख ही हो होगा जो सार्वजनिक जगहों पर मास्क से परहेज करेगा, क्योंकि कोरोना की तीसरी लहर चढ़ने लगी है। पिछले 24 घंटे में महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा चौवालीस हजार तीन सौ अट्ठासी केस, दूसरे नंबर पर पश्चिम बंगाल में चौबीस हजार दो सौ सत्तासी केस और दिल्ली में बाईस हजार सात सौ इक्यावन केस आए हैं। और अगर पूरे देश की बात करें तो एक दिन में एक लाख उन्यासी हजार से ज्यादा केस मिले हैं। यानी सिचुएशन फिर से अलार्मिंग हो चली है। कोरोना का ग्राफ अब और तेजी से बढ़ने वाला है। अंग्रेजी अखबार इंडियन एक्सप्रेस को दिए अपने इंटरव्यू में जाने माने गणितज्ञ मनिंद्र अग्रवाल ने देश को आगाह करते हुए बताया है कि ओमिक्रॉन की वजह से उठी तीसरी लहर मुंबई और दिल्ली जैसे बड़े शहरों में मिड जनवरी तक पीक पर पहुंच जाएगी। फरवरी का पहले दूसरा हफ्ता आते आते ओमिक्रॉन की तीसरी लहर पूरे देश में पीक पर पहुंच जाएगी और अनुमान है कि उस वक्त देश भर में चार से लेकर आठ लाख केस प्रतिदिन आ सकते हैं, जो आंकड़ा पिछली बार से भी ज्यादा है। सौ साल पुराने एसआईआर मॉडल पर पैंडेमिक के दौरान इस तरह की गणनाओं से अनुमान लगाया जाता है और जो अनुमान है वो बता तो यही रहा है कि तीसरी लहर दूसरे वाले से भी बड़ी होने जा रही है, जो मार्च के दूसरे सप्ताह में जाकर शांत होगी। और ओमिक्रॉन किस तेजी से फैल रहा है इसका सबसे बड़ा उदाहरण अमेरिका है, जहां एक दिन में सात से दस लाख केस आ रहे हैं। यूरोप के देश में भी बुरी त-, यूरोप के देश भी इससे बुरी तरह जूझ रहे हैं। तो ऐसे में ब्रिटेन ने जो झेला, हिंदुस्तान उससे क्या सीख सकता है और ओमिक्रॉन की ये लहर हमारे देश के लिए कितना बड़ा खतरा है, स्कॉटलैंड में मौजूद भारतीय मूल के एमबीबीएस डॉक्टर अविरल वत्स बता रहे हैं। जरा ध्यान से सुनिए और समझिए।
बहुत बड़े लेवल पे अब केसेस जो थे हमने सर्ज देखी, पेंडेमिक की सबसे बड़ी सर्जेस हमने यूके में देखी हैं। अब इस इस नुआंस को जब हम इंडिया के पिक्चर में, जैसा आपने मेंशन किया, उसमें हम देखना चाहते हैं तो इंडिया में जो चिंता की बात है वो यही है। देखिए, डबल डोज वैक्सीनेशन बहुत क्रिटिकल है। डेल्टा के लिए ही क्रिटिकल हो गई थी कि अगर आपको डेल्टा से प्रोटेक्शन चाहिए तो डबल डोज वैक्सीनेशन चाहिए ही चाहिए, that was bare minimum.
वो भी अभी इंडिया में पचपन पचपन, पचास, पचपन प्रतिशत के करीब ही लोग हैं जिनको डबल डोज वैक्सीनेशन मिली है। दूसरी बात, जो हमारी पिछली डेल्टा की वेव थी वो छह महीने से ज्यादा पुरानी थी। उसका मतलब यह है कि जो लोगों को तब संक्रमण हुआ था उनकी जो इम्यूनिटी है, बचाव करने की इम्यूनिटी है, वो नीचे की तरफ जानी शुरू हो जाती है चार पांच महीने के बाद। डबल डोज वैक्सीनेशन की जो इम्यूनिटी है वो भी नीचे जाना शुरू हो जाती है दो पांच महीने के बाद। तो इंडिया के हिसाब से ये जो, और फैल बहुत तेजी से रही है इंडिया में भी, इंडिया में co-morbidities वाले लोग बहुत हैं, लाखों की तादाद में हैं, बच्चों को भी इंडिया में इम्यूनाइजेशन नहीं हुई है, बूस्टर्स भी रोल आउट नहीं किए गए हैं। अभी अभी आज ही बूस्टर जो है वो रोल आउट शुरू किया है, लेकिन अब तक जो डॉक्टर्स हैं और जो हेल्थ केयर वर्कर्स हैं वो ऑलरेडी बहुत उनको इन्फेक्शन हो चुका है। तो इन सबको जब इकट्ठा करके देखता हूं तो चिंताएं काफी बढ़ जाती हैं कि ये एक अनप्रडिक्टेबल सिचुएशन आ जाती है जिसमें कि जो हम कहें कि एक बहुत ही फर्टाइल सॉइल है, बहुत ही उपजाऊ जमीन बन गई है फिर से ओमिक्रॉन को फैलने के लिए। और हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि जितना ये फैलेगा उतना नए स्ट्रेन आने का भी खतरा बना रहेगा।
वाकई ये बात तो सच है कि नए स्ट्रेन का खतरा तो रहेगा ही, क्योंकि एक लहर आती है और दुनिया में घूमते घूमते फिर किसी दूसरे स्ट्रेन के तौर पर दूसरी लहर आ रही है। और जैसा कि डॉक्टर अविरल ने कहा कि भारत ओमिक्रॉन के लिए उपजाऊ जमीन के तौर पर देखा जा रहा है, क्योंकि भारत में अब भी करोड़ों की संख्या में मौजूद लोगों को वैक्सीन नहीं लगी है। शायद इसी बात को समझते हुए चुनावी रैलियां रद्द की जा चुकी हैं, रोड शो, पदयात्रा पर रोक लगाई जा चुकी है, लोगों से हाथ जोड़कर मास्क लगाने की अपील की जा रही है और प्रिकॉशन के तौर पर booster dose भी आज से लगनी चालू हो गई है। तो मन में पहला सवाल है कि आखिर आपके मम्मी पापा, दादा दादी को booster dose कैसे लगेगी, क्या फिर से रजिस्ट्रेशन करना होगा? तो जवाब है नहीं। पहले जो रजिस्ट्रेशन हो चुका है उसमें एक तीसरी डोज का कॉलम कोविन ऐप पर जुड़ जाएगा, आप वहीं से रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। और कुछ नहीं तो पास के किसी स्वास्थ्य केंद्र पर जाइए, आधार कार्ड अपना साथ लेकर जाइए। अगर आप बुजुर्ग हैं या फ्रंटलाइन वर्कर हैं, जैसे डॉक्टर, पुलिस, सेना से जुड़े हुए हैं और किसी बीमारी से ग्रसित हैं, तो वैक्सीन का booster dose आसानी से लग जाएगा। और यकीन मानिए, जो काम आज से भारत में शुरू हुआ है, दुनिया के कई देश उसे पिछले कई दिनों से कर रहे हैं। Our world in data dot O R G के आंकड़े कहते हैं कि दक्षिण अमेरिकी देश चिली ने सबसे ज्यादा अपने 100 में से 60 नागरिकों को booster dose लगा दिए हैं। ब्रिटेन में 100 में से बावन लोगों को booster dose लग चुकी है, जिसकी वजह से वहां कैजुअलिटी बहुत कम है। इटली और जर्मनी में 100 में से करीब 48 लोगों को booster dose लग चुका है। ऐसे ही तमाम देशों का ये चार्ट है जिन्होंने booster dose पर काम पहले से शुरू कर दिया था। चीन भी 100 में से 25 लोगों को booster dose लगा चुका है और पूरी दुनिया की बात करें तो 100 में से 15 लोगों को booster dose लग चुका है। न्यूयॉर्क टाइम्स की एक रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका तो अपने कुछ गंभीर बीमारी वाले लोगों को चौथा डोज भी लगाने की तैयारी कर चुका है, लेकिन अफसोस है कि जब तीसरी लहर हमारे दरवाजे पर दस्तक दे गई तब हमारे यहाँ booster dose शुरू हुआ है। मगर कहते हैं देर आए दुरुस्त आए, दुआ करते हैं यहाँ भी दुरुस्त आएंगे। मगर booster dose लगवाने के पीछे का कॉन्सेप्ट क्या है और इसका फ़ायदा क्या है, ये भी डॉक्टर अविरल बड़ी बारीकी से बता रहे हैं।
यूरोप में भी जर्मनी हुआ या इवन इवन ब्राज़ील जैसे देशों में भी जो बूस्टर्स हैं वो रोल आउट हो गए हैं और वो एक एक बड़े पैमाने पे उनको उनको लगाया जा रहा है। तो वर्ल्ड ओवर बूस्टर्स को जो है कि मैं कहूँ कि प्राथमिकता दी जा रही है। लेकिन हमें साथ के साथ ये भी देखना है कि जो अफ्रीका है या इवन लैटिन अमेरिका की बहुत कंट्रीज़ हैं जहाँ पे अभी सिंगल डोज वैक्सीनेशन भी नहीं मिली है, हेल्थ केयर वर्कर्स को नहीं मिली है, वल्नरेबल ग्रुप्स को नहीं मिली है। तो ये इम्बैलेंस जब तक बना रहेगा तब तक हम सब के लिए दुनिया भर में हम सब के लिए खतरा रहेगा। लेकिन ये हमें इंडिविजुअल लेवल पे ऐसा नहीं सोचना है, क्योंकि अगर हमारे कंट्री में बूस्टर्स मिल रहे हैं तो हमें लेने हैं। आ, लेकिन जो पॉलिसी मेकर्स हैं उनको बैठकर उनको बैठकर ये जो ये जो इनइक्विटी है वैक्सीनेशन की उसके ऊपर डेफिनेटली एड्रेस करना चाहिए, क्योंकि जैसा ओमिक्रॉन आया है आगे और भी वेरिएंट्स आ सकते हैं।
Booster dose मिल रहा है तो उसे लेना है। आपकी कंट्री में भी बूस्टर मिलने लगा है तो जो बुजुर्ग और हेल्थ वर्कर सरकार अभी भी क्राइटेरिया में है, वो हकदार हैं, वो booster dose लेने की तैयारी कर लें। एक और सवाल जो जहन में होगा कि आखिर booster dose में लगेगा क्या, तो जवाब है कुछ बदलेगा नहीं। जिसको पहले की दो डोज कोविशील्ड की लगी है उसको तीसरा यानी booster dose भी कोविशील्ड ही लगेगा, और जिसको कोवैक्सीन लगी है उसका booster dose भी कोवैक्सीन ही लगेगा। बस शर्त रहेगी कि दोनों डोज को लगे हुए नौ महीना हो गया हो। नौ महीने का अंतराल होना जरूरी है। आप कहेंगे क्यों? हम कहेंगे ये सरकार का नियम है, इसे वैज्ञानिकों ने बनाया है। तो बड़ी खबर में आज इतना ही। आखिर में अब कू की राय। आज का सवाल था, booster dose लगाने से कम होगा कोरोना का संक्रमण? जवाब क्या है? हाँ इक्यासी परसेंट और ना उन्नीस परसेंट। अगर आप भी कू पर हमारे पोल्स का हिस्सा बनना चाहते हैं तो कू पर The Lallantop को फॉलो करें। हम कू पर आपसे अलग-अलग मुद्दों पर आपकी राय मांगते रहेंगे। अपनी राय आप हमें कमेंट बॉक्स या hashtag L T show on Koo के साथ कू करके बता सकते हैं। हम उसे भी The Lallantop Show में शामिल करेंगे। आज के लिए बस इतना ही। शुक्रिया, शुभ रात्रि।